I had started chapter 1 democracy and why democracy. So in our last classes we have finished first chapter that is what is democracy. अभी हमें मूव ऑन करना है अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, सॉरी चैप्टर के सेकेंड पार्ट की तरफ। फर्स्ट हाफ हमने कंप्लीट कर लिया था व्हाट इज़ democracy करके, सेकेंड हाफ हमें कंप्लीट करना था, शुरू करना था आज, और उसको आज हम कंप्लीट भी करेंगे, that is what why democracy. हाँ, तो पिछले अपने लेक्चर्स में मैंने आपको बताने की कोशिश की कि democracy एक्चुअली में है क्या। अलग-अलग कंट्रीज़ के एग्जाम्पल देकर अलग-अलग जो भी फीचर्स थे उनको समझाने के लिए अलग-अलग कंट्रीज़ के डिफरेंट इंसिडेंट्स को नरेट किया गया है, यहाँ पर उठाया गया है उन इंसिडेंट्स को, ताकि आप लोगों को ये समझ सके कि समझ में आ सके कि बेसिकली जो democracy है वो एक सिर्फ इतना कॉन्सेप्ट नहीं है कि लोगों ने वोट दे दिया और एक सरकार बन गई। democracy वो फॉर्म ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है या वो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पर सिर्फ इतने के बाद इतने पर ही वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो गई, वो सरकार, ये कंप्लीट नहीं हो जाता, बल्कि वो तब तक डेमोक्रेटिक सरकार नहीं है जब तक कि उसके पास लोगों के लिए सभी निर्णय यानी all decision taking powers must lie in the hands of elected representative, चुने हुए लोगों के हाथ में अधिकार होना चाहिए डिसीजन लेने का। सेकेंड फीचर हमने पढ़ा था लास्ट अपने लेक्चर में कि जो भी democracy डेमोक्रेटिक कंट्री है उसमें इलेक्शन जो है वो लोगों के थ्रू होना चाहिए और उन इलेक्शन में फ्री और फेयर जजमेंट होना चाहिए, बिना किसी प्रेशर के, बिना किसी दबाव के इलेक्शन फ्री और फेयर मैनर में हो, जहाँ पर रूलिंग पार्टी के लीडर्स को भी उतना ही डर हो हारने का जितना कि कोई अपोजिशन पार्टी के लीडर को होता है। ठीक है, इसके अलावा थर्ड फीचर भी हमने पढ़ा था और थर्ड फीचर के अकॉर्डिंगली क्या था कि हर किसी को, जो भी लोग रिप्रेजेंटेटिव बनना चाहते हैं, हाँ, जो भी लोग गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं एज रिप्रेजेंटेटिव्स, वैसे उन लोगों को क्या करना होगा, उन लोगों को मौका मिलना चाहिए कि वो क्या कर सके, उन लोगों को भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, एक फ्री अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए ताकि वो क्या कर सके, वो गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट कर सके थ्रू पार्टिसिपेटिंग इन इलेक्शन। वो इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करेंगे तभी तो उन्हें वो अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो फिर आगे रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर इलेक्ट हों और आगे फिर जाकर अगर मौका मिला तो गवर्नमेंट में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकें। ठीक है, अब बात आ जाती है जी थर्ड और फोर्थ फीचर की। फोर्थ फीचर democracy का क्या कहता है कि अल्टीमेटली सरकार कोई भी हो, चाहे वो लोगों की चुनी हुई हो या वो आ, मतलब ऑब्वियसली democracy है तो लोगों की चुनी हुई गवर्नमेंट ही होगी, बट गवर्नमेंट कैसी भी हो, ये नहीं है कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है जहाँ पर लोगों की चुनी हुई सरकार है तो उसको ये फ्रीडम मिल जा रही है कि अब वो कैसे भी डिसीजन ले सकती है। हमने डिसीजन टेकिंग पावर तो दे ही दी उसको, ठीक। तो ये भी सही नहीं है। अगर एक सही डेमोक्रेटिक कंट्री को एक डेमोक्रेटिक मैनर में गवर्नमेंट को रन करना है तो वहाँ पर अल्टीमेट रूलिंग या जो एक अल्टीमेट अथॉरिटी है वो वहाँ का संविधान होना चाहिए, वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, ठीक है। Supreme authority must be the constitution of that country. ये आपका फोर्थ फीचर था democracy का जो हमने लास्ट क्लास में, प्रीवियस क्लास में अपने डिस्कस किया। हाँ, now we are going to proceed further. Arguments against democracy. Democracy के अगेंस्ट uh, मतलब कुछ democracy के डीमेरिट्स आप कह सकते हो या democracy के बैड इफेक्ट्स भी कह सकते हो कि क्या-क्या बैड इफेक्ट्स हैं democracy के, वो आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। Democracy में क्या है, see let us go over some of these arguments. क्या-क्या आर्ग्यूमेंट्स हैं जो democracy के अगेंस्ट जाते हैं। फर्स्ट वन हो गया leaders keep changing in a democracy. भाई इलेक्शन हो रहा है बार बार, after every five year election हो जा रहा है और पाँच साल के बाद में मान लीजिए कि वो सरकार एक फ्री और फेयर इलेक्शन है तो फिर उसको हारने का, जो रूलिंग पार्टी है उसको हारने के भी चांसेस उतने ही हैं जितने जीतने के हैं। तो यहाँ पर क्या हो जा रहा है, अब मान लीजिए कि वो गवर्नमेंट चेंज हो जा रही है, ठीक है, and it keeps on changing, हर बार सरकार बदल जा रही है, हर बार गवर्नमेंट के लोग बदल जा रहे हैं, तो क्या होगा, लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन, जो गवर्नमेंट के लोग हैं वो आ, कभी किसी पार्टी की गवर्नमेंट आ रही है जिसकी आइडियोलॉजीज, जिसके प्रिंसिपल्स कुछ और हैं और वो कुछ और प्रिंसिपल्स पर काम करेगी, जबकि आफ्टर फाइव इयर्स जब तक वो पॉलिसीज, जब तक वो प्रिंसिपल फुल्ली इम्प्लीमेंटेड होते हैं वहाँ के देश में, तब तक वहाँ पर क्या हो जा रहा है, इलेक्शन हो जाता है और दूसरी सरकार आ जा रही है किसी दूसरी पार्टी की। Then again they are having some other principles, they are having some other ideologies, और इसकी वजह से क्या हो रहा है कि वो जो अभी जिन प्रिंसिपल्स को सिटीजन्स ने समझना और फॉलो ऑन करना शुरू किया था, अब वो चेंज हो जा रहा है। तो इससे पॉलिटिकल लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर एक इंस्टेबिलिटी आती है कम कंट्री की इमेज के तौर पर, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट वन देख लीजिए, democracy is all about political competition and power play. Democracy क्या है? पॉलिटिकल कंपटीशन और पावर प्ले के बारे में ही है। यहाँ पर मोरालिटी धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। क्यों? क्योंकि हर एक पॉलिटिशियन का, हर एक पार्टी का, पॉलिटिकल पार्टी हो या उसके पॉलिटिशियंस हो, उन सब का ओवरऑल इंटेंशन क्या हो जाता है? ओवरऑल इंटेंशन सबका सिर्फ इतना रह जाता है कि हमें एनी how election जीतना है। हम्म, तो इसके लिए मोरालिटी ख़त्म करके वो लोग पॉलिटिक्स पर उतर आते हैं, जहाँ पर कंट्री के फेवर की चीज़ों को भी वो लोग क्या कर देते हैं, कंट्री के फेवर की चीज़ों को भी अपोज करना वो लोग शुरू कर देते हैं, ठीक है। Next demerit, so many people have to be consulted in a democracy that it leads to delays. क्या हो जाता है कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, देखो, हाँ, तो वहाँ पर एक एमएलए तो सारे डिसीजन नहीं ले सकता। अगर हम एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की या एक कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट एरिया की बात कर रहे हैं, तो वहाँ के उस एरिया के क्या सारे डिसीजन वो एमएलए ले ले रहा है? नहीं, उसको किससे कंसल्ट करना है, वो अपनी प्रॉब्लम्स को आगे फॉरवर्ड करता है भाई वहाँ के जो पार्टी हेड हैं उनको या फिर जो उसके सीनियर्स हैं उनको। देन अगेन वो प्रॉब्लम फिर आगे फॉरवर्ड होती है चीफ मिनिस्टर तक, and then they have a cabinet meeting और अपनी कैबिनेट मीटिंग में चीफ मिनिस्टर अपने सारे मिनिस्टर्स से कंसल्ट करके तब कोई डिसीजन ले पाता है, जिसमें कि एक लंबा प्रोसेस चलता है, टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है और जिसकी वजह से कई बार अर्जेंट इश्यूज़ पर डिसीजन लेने में बहुत देरी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट वन आ गया, democracy leads to corruption for it is based on electoral competition. Democracy, just now as I told you कि it is based on election only. भाई एक फ्री इलेक्शन होना चाहिए, फेयर इलेक्शन होना चाहिए, जिसमें हर पार्टी को जीतने की उतनी अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए जितना कि उनकी प्रोबेबिलिटी हारने की बनती है। हाँ, यानी फिफ्टी फिफ्टी प्रोबेबिलिटी पर वो इलेक्शन लड़ें, कॉन्टेस्ट करें, चाहे कोई भी पार्टी हो, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर ये तो हो गया फ्री और फेयर इलेक्शन का फीचर, हम्म? लेकिन डिमेरिट क्या है democracy का कि उस फ्री और फेयर इलेक्शन को जीतने के चक्कर में जो पार्टीज़ हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, उनका ओवरऑल इंटेंशन या ओवरऑल ऑब्जेक्टिव सिर्फ इतना ही रह जाता है कि वो किसी भी तरह से उस इलेक्शन को जीत लें, ठीक है। तभी आगे उनका पॉलिटिकल करियर सिक्योर हो सकेगा एज पॉलिटिशियन, तभी वो आगे अपने आप को सिक्योर फील कर सकेंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या कर क्या करेंगे वो, कभी-कभी वो लोग गलत चीज़ों का जो कि इमोरल हैं, जो कि कंट्री के बेनिफिशियल, कंट्री के लिए बेनिफिशियल नहीं है, उन डिसीजंस को भी ले लेते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट आपका आ गया लास्ट जो डिमेरिट है, ordinary people don't know that what is good for them, they should not decide anything. जो कॉमन पीपल है, आप आज भी देख लीजिए इंडिया में जो मेजॉरिटी है, या कह लीजिए इंडिया की टोटल पॉपुलेशन का एक मेजर पोर्शन जो है वो क्या करता है, वो आपका बहुत पुअर कैटेगरी को या बहुत पुअर क्लास पीपल हैं वो लोग जो कि गरीबी में रह रहे हैं। हाँ पावर्टी लाइन के नीचे हैं या पावर्टी लाइन के ऊपर भी हैं तो बहुत अच्छा उनका लिविंग स्टैंडर्ड नहीं है they are poor और इसकी वजह यस तो ये हमारा uh, सब सेकेंड लास्ट पॉइंट था आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट democracy के लिए। Now the last point of argument against democracy हाँ democracy के डिमेरिट के तौर पर last point ordinary people don't know what is good for them they should not decide anything ordinary people जो भी हैं, जो कॉमन पीपल हैं इंडिया के जो कॉमन सिटीजन्स हैं मत से, वो लोग क्या करते हैं? वो लोग ये नहीं जानते कि उनके लिए क्या बेनिफिशियल है एक्चुअली में उनके लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है, ठीक है? कौन सी पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ कौन सी पॉलिटिकल लीडर्स या कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है एक्चुअली में उनके कंट्री के वेलफेयर के लिए काम कर रही हैं और कौन लोग दिखावा कर रहे हैं, ठीक है? ये चीज़ें उतनी क्लियर आउट नहीं होती हैं for the common citizen of India जो कि पॉलिटिक्स से एकदम भी अवेयर नहीं है फेमिलियर नहीं है है ना? तो उन लोगों को ये सब चीज़ें उतनी ज़्यादा समझ में नहीं आती हैं और इस चक्कर में कई बार वो रॉन्ग कैंडिडेट को भी क्या कर देते हैं, वोट कर देते हैं। इसको और आसानी से समझे तो इंडिया की जो मेजर पॉपुलेशन है वो अभी भी पावर्टी लाइन से नीचे रहती है या पावर्टी लाइन के से आपके अबव भी है तो बहुत अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड उनका हम नहीं कह सकते, ठीक है? तो इस चक्कर में होता क्या है, वो लोग जो कि पुअर हैं हाँ या फिर कह लीजिए एक मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड को मेंटेन करते हैं तो they are not getting such a good standard of education या फिर कह लीजिए कि जो बिलो पावर्टी लाइन है उनके बच्चों को तो फिर एजुकेशन मिल भी नहीं पाती है ज़्यादातर। तो ये जो मेजर पॉपुलेशन परसेंटेज है इंडिया का, जो कि उतना अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड एंजॉय नहीं करता जितना कि एक सही सिटीज़न को एंजॉय करना चाहिए ताकि वो एक अच्छी एजुकेशनल लेवल अपने बच्चों को दे सके, ठीक? और एज अ रिज़ल्ट क्या होता है कि जब वो बच्चे बड़े होते हैं, जब वो एक एडल्ट सिटीज़न होते हैं तो उनको इतनी आइडेंटिफिकेशन या उनको इतनी समझ नहीं होती है कि वो किसको वोट दे, क्या बेसिकली हमारा कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन कहता है और उन प्रिंसिपल्स को एक्चुअली में कौन सी पॉलिटिकल पार्टी फेवर कर रही है, ठीक है। इसी चक्कर में कई पॉलिटिकल पार्टीज़ अपना रिलीजन, अपना कास्ट, इन सब चीज़ों को हाईलाइट करने लगती हैं। जैसे कि I won't take name on of any political party, लेकिन ये हमारे इलिटरेसी का जो है एक डिसएडवांटेज ही तो है, उसका एडवांटेज लिया जा रहा है ना कि हमारी इंडियन पॉपुलेशन इलिटरेट है तो उसको आप रिलीजन के नाम पर भड़का लो कि मतलब मैं आपके धर्म का हूँ, so I am your leader and I will work only for your benefit. जबकि ऐसे कैंडिडेट को लोगों को डायरेक्ट क्या कर देना चाहिए, रिजेक्ट कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर उन्हें पता हो तो India is a secular country, यहाँ धर्म की तो कोई बात होनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। हमारे लिए सभी धर्म इक्वल होने चाहिए। अगर कोई बंदा मेरे धर्म की बात करके मुझसे वोट मांग रहा है, that means he is going to ignore all the other religions in the country. तो बाकी धर्म के लोगों को इग्नोर करके क्या वो मेरे देश के डेवलपमेंट को, क्या वो मेरे कंट्री के डेवलपमेंट को स्लो डाउन नहीं कर रहा? तो कहाँ से वो मेरी भलाई के लिए या कहाँ से वो मेरी रिलीजन की भलाई के लिए काम करेगा? भाई जब मेरा देश ही डेवलप नहीं कर रहा, मेरी कंट्री डेवलप नहीं कर रही, तो मैं कैसे डेवलप कर सकती हूँ? बट इतनी समझ हमारे देश के सभी नागरिकों में नहीं होती है और इसीलिए ये क्या होता है, democracy का एक डिसएडवांटेज हो जाता है कि common people are not that much aware of these things और ये पॉलिटिकल इश्यूज या पॉलिटिकल एजेंडाज को वो नहीं समझ पाते हैं और वो रॉन्ग कैंडिडेट को वोट करके रॉन्ग प्रिंसिपल्स को प्रमोट कर देते हैं, ठीक है। अब ये तो हो गए डीमेरिट्स ऑफ democracy या फिर कह लीजिए disadvantages of democracy. Okay, now we shall talk about arguments for democracy also. भाई कुछ डिमेरिट्स हैं तो कुछ मेरिट्स भी तो होंगे उसके। हाँ, वो मेरिट्स क्या हैं, अब इन पर बात कर लेते हैं। बेसिकली जो एक एक डिमेरिट है हम उसी को जज करने की कोशिश करेंगे मेरिट के तौर पर कि क्या वो बात सही है या किस तरह से होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर फर्स्ट आपको दिया हुआ है, फर्स्ट आर्ग्यूमेंट आपको यहाँ पर प्रूव किया हुआ है। आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट democracy में जो फर्स्ट आर्ग्यूमेंट आपको दिया हुआ था डिसएडवांटेज के तौर पर कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इंस्टेबिलिटी लेकर आती है, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट एडवांटेज लिया हुआ है कि क्योंकि हर सरकार को democratic admin form of government में हर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को ये डर होता है कि वो जो है वो सरकार पाँच साल बाद उसके रिजेक्ट होने के चांसेस भी उतने ही हैं जितने कि उसके इलेक्ट होने के चांसेस हैं। तो इस डर से वो जो अपनी गवर्नेंस के फाइव इयर्स हैं उनको ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी के साथ निभाती है, यानी उसको ज़्यादा ज़िम्मेदारी से निभाती है, ताकि क्या कर सके वो उसको प्रूव कर सके कि हाँ हमने अपनी कंट्री के वेलफेयर के लिए काम किया है, अपनी कंट्री की भलाई के लिए काम किया है और इसलिए हमें आगे फिर चांस दोबारा से मिलना चाहिए ताकि हम वोट कर ताकि हम फिर आगे कंट्री के बेटरमेंट के लिए काम कर सकें। ठीक? तो इस तरह से democratic government is better government because it is more accountable form of government. यहाँ पर लोगों की इच्छाओं के हिसाब से, सिर्फ मेजॉरिटी के नहीं, ध्यान रखिएगा, लोगों की इच्छा के हिसाब से, ठीक, हम यानी गवर्नमेंट डिसीजन लेती है। ठीक है, सेकंड आर्ग्यूमेंट यहाँ पर आ गया आपका। सेकंड आर्ग्यूमेंट क्या कहता है? ये कहता है democracy improves the quality of decision making. Democracy जो है वो डिसीजन मेकिंग की क्वालिटी को इम्प्रूव कर देती है, जबकि हमारा जो सेकंड डिमेरिट था वो ये कह रहा था कि democracy में डिसीजन लेने में देरी होती है। ठीक है, तो ये डिसएडवांटेज है कि देरी होती है, टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है। लेकिन आप ये सोच कर देखो कि कोई एक पर्सन किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल रहा है तो बट ऑब्वियस है कि मे बी कि वो उसमें प्रोफेशनल ना हो, उतना स्किल्ड ना हो, तो भाई वो कैसे उसका एक प्रॉपर सोल्यूशन दे पाएगा। ठीक है, जबकि अगर वो उसको लेवल वाइज डिस्कस करता हुआ जाता है तो यहाँ पर क्या है, अलग-अलग मिनिस्ट्रीज से डिस्कस किया उसने, अपने ऑफिसर्स जो एग्जीक्यूटिव क्लास होती है उनसे डिस्कस किया उसने। ठीक है, and then he proceeded to discuss with chief minister also, या फिर कैबिनेट मिनिस्टर में कैबिनेट में अपने बैठक में उसने डिस्कस किया उस प्रॉब्लम को, तो उसको उस प्रॉब्लम का एक प्रोफेशनल, एक एक्सपर्ट सॉल्यूशन मिल सकता है। हम बेस्ट सॉल्यूशन की तरफ इस तरह से मूव ऑन करते हैं। तो ये क्या होता है, डिसीजन में देर भले ही हो जाए लेकिन वो गलत नहीं होता। ठीक है, एक अच्छा डिसीजन हमेशा निकल कर आता है democracy में। Now proceeding towards the third advantage. Third advantage क्या होता है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का? Here we can see it. Democracy provides a method to deal with differences and conflicts. Democracy जो है वो आ, हमें मेथड देता है deal with differences and conflicts. हमेशा जो भी जो कंट्री में जो वेरियस इश्यूज चल रहे हैं उनसे डील करने का एक मेथड देता है। और इसके अलावा जितने भी जो इश्यूज चल रहे हैं, जो झगड़े चल रहे हैं अलग-अलग कम्युनिटीज़ में, उनको सॉर्ट आउट करने का एक, एक अपॉर्चुनिटी देती है democracy. क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम मेजॉरिटी कम्युनिटी के लिए काम नहीं कर रहे हैं। जो गवर्नमेंट है वो कंट्री की हर कम्युनिटी और हर सिटीज़न के वेलफेयर शिप के लिए काम करती है। तो इसलिए आपस के जो डिस्प्यूट्स हैं उनको सॉल्व करने का भी यहाँ पर एक अच्छी, अच्छा मौका मिलता है। ठीक है, ये आपका थर्ड एडवांटेज हो गया democracy का। Now fourth one and the last one, democracy enhances the dignity of citizens. Democracy जो है वो सिटीजन्स की डिग्निटी को भी बढ़ाती है, इन्हेंस करती है, ठीक है। इन्हेंस कैसे करती है? मतलब वहाँ के लोगों में ये कॉन्फिडेंस रहता है कि ये जो सरकार काम कर रही है, if they are taking good decisions, तो इसलिए काम कर रही है क्योंकि हमने उसको इलेक्ट करके भेजा है, तो एक कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट अप हो जाता है, ठीक। इसके अलावा दूसरा बेनिफिट, हर सिटीज़न को ये गारंटी होती है कि उसकी अपनी डिग्निटी है एज अ सिटीज़न, इस देश में उसकी अपनी डिग्निटी है जिसको कि उस देश का कॉन्स्टिट्यूशन सिक्योर कर रहा है, उसकी रक्षा, उसकी हर नागरिक के जो सेल्फ रिस्पेक्ट की जो एक प्रोटेक्शन है वो किसके थ्रू मिल रही है, उसको कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू मिल रही है, ठीक है। तो इस तरह से जो सिटीजन्स हैं वो अपने आप को सिक्योर फील कर सकते हैं democracy में। This is all about this chapter, and so with these arguments we can say कि democracy एक बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है। No doubt it is a better form of government, ठीक है, क्योंकि ये आपको अपने डिसीजंस सुधारने के मौके भी देता है। इन अगर किसी भी तरह से जो हमारा लास्ट आर्ग्यूमेंट था कि कॉमन पीपल अवेयर नहीं होते और वो गलत कैंडिडेट को वोट कर देते हैं, तो ठीक है गलत कैंडिडेट को वोट कर दिया, पर उसके बाद में हमारे पास ऑप्शन है कि हम नो कॉन्फिडेंस मोशन ले आए असेंबली में, जिसकी वजह से वो सरकार गिर जाए, या नहीं भी गिरी है तो आफ्टर फाइव इयर्स हमारे पास दोबारा ये मौका होता है एज सिटीजन्स कि हम क्या करें, उस कैंडिडेट को रिजेक्ट करके वापस से किसी दूसरे कैंडिडेट को इलेक्ट करें जो कि हमारे बेटरमेंट के लिए काम करे। तो इस तरह से हर एक जो आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट democracy था, जिसको कि अभी हम डिसएडवांटेज के तौर पर पढ़ रहे थे, उसी को हम आगे देख सकते हैं कि वो हमारे democracy के एडवांटेज के तौर पर भी काम करता है, ठीक है। And that's why we can say कि इतने सारे एडवांटेजेस हैं इस सरकार के, इस तरह की फॉर्म ऑफ गवर्नेंस के, इसीलिए आज के प्रेजेंट वर्ल्ड सिनेरियो में हर एक जो कंट्री है वो बाकी जो भी फॉर्म ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है, जो भी फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है, उनको छोड़कर क्या चुनती जा रही है, धीरे धीरे करके वो डेमोक्रेटिक मैनर को चुनती चली जा रही है। That is all about this chapter. In the next class we will discuss about the question answers of this chapter. That's all for today. Thank you and have a good day.